Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग ठीक होंगे। बालों का टूटना झड़ना हम कैसे कम करें, इसका आप हमें कोई आसान सा उपाय बताइए, इफ़ेक्टिव उपाय बताइए। तो देखिए, आज जो मैं आप सभी के लिए बताने वाली हूँ बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आपको क्या करना है, आपको एक ऑयल बनाना होगा जो मैं आपको अभी बताने वाली हूँ, और आपको उस ऑयल को बना के किस तरीके से अपने बालों की massage करनी है, अपने बालों में कैसे लगाना है, तो ये सब कुछ आपको वीडियो के अंदर मैं पूरी जानकारी देने वाली हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले आपको क्या करना है, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो मेरे चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साइड में जो बेल आइकन होता है इसको ज़रूर क्लिक करना। इससे क्या होगा, मैं कभी भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो सबसे पहले मेरी वीडियो को आप सभी देख पाओगे। और वीडियो पसंद आने पर आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है। तो चलिए देख लेते हैं कि आपको इस ऑयल को किस तरीके से तैयार करना है।
तो देखिए, आपको लेना है फ्रेश एलोवेरा और इसे लेके सबसे पहले आपको साफ़ पानी से अच्छे से धो लेना है। तो मैंने इसे धो के रखा हुआ है। धोने के बाद आपको क्या करना है, इसे आपको छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से कट करना है। जितना हो सके आप उतना ही इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करें। और करने के बाद मैं आपको आज दो तरीके से बताऊंगी कि दो तरीके से आप एलोवेरा ऑयल किस तरीके से अपने हेयर्स के लिए बना के रख सकते हो। जैसे कि एक वीडियो और मैंने अपलोड की थी तो उसमें मुझे ढेर सारे कमेंट्स ये आए थे कि मैम अगर हम ऑयल को पकाएंगे तो हमारे बाल मतलब गिरे बाल की प्रॉब्लम तो नहीं होगी। तो देखिए, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि पके हुए तिल को हम अपने बालों में लगाते हैं तो उससे हमारे जो बाल हैं सफ़ेद होने लगते हैं, तो आज इसीलिए मैं आपको दो तरीका बताऊंगी कि दोनों ही तरीकों में से जो भी आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप अपना hair oil बना के तैयार कर सकते हो। तो देखिए, इसको मैंने पूरा इस तरीके से कट कर लिया और कट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है कोकोनट ऑयल की, और कोकोनट ऑयल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसी से हम इस ऑयल को तैयार करेंगे। तो देखिए, आपको एक बर्तन लेना है जिसमें आपको इस ऑयल को तैयार करना है। तो मैंने इसको डाल दिया इसके अंदर। दो तरीके मैं आपको बताऊंगी। डालने के बाद आपको इसके अंदर डालना है कोकोनट ऑयल, और कोकोनट ऑयल आप कितना लें, जितना आपने एलोवेरा लिया है उससे डबल आप ले लीजिए। मतलब आपका जो एलोवेरा है ना अच्छे से डूबना चाहिए, उस हिसाब से मैं आपको यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा ही दोनों को बना के बता रही हूँ, क्योंकि मेरे पास तो पहले से ही रखा हुआ है, मैं आपके लिए वीडियो बनाती ही रहती हूँ। तो देखिए, इस तरीके से लेके अब हमें क्या करना है, ये तो मैंने आपको पहला तरीका बताया, हमें इसमें डाल दिया और इसका हम क्या करेंगे, इसे हम गैस पे पकाएंगे, ठीक है ना। तो ये तो मैं आपको बताऊंगी कि आप पका के किस तरीके से स्टोर करके रख सकते हो। ये है इसका दूसरा तरीका। तो इसमें आपको लेना है एक खाली कंटेनर जिसमें आप इस ऑयल को बना के रखना चाहते हो। तो मैंने यहाँ पे खाली कंटेनर लिया है, इसके अंदर आपको डालना है कोकोनट ऑयल। और कोको जितना मर्जी आप बना के रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, लेकिन आपको ध्यान देना होगा, जैसे मैं बताती हूँ उसी तरीके से आपको इस ऑयल को बना के रखना है। और कोकोनट ऑयल के अंदर आपको डाल देना है एलोवेरा। तो मैंने डाल दिया, जो आपने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके रखा हुआ था, ठीक है ना, तो डाल दिया। अब आपको क्या करना है, इसे आपको अच्छे से मिला देना है। जो आपका एलोवेरा है अच्छे से तेल के अंदर डूबना चाहिए। तो देखिए, और अब आप इसे बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद आपको इसे धूप में रखना होगा कम से कम कंटिन्यू पंद्रह से बीस दिन। जब आप इसे पंद्रह से बीस दिन या तो आप ढक्कन खोल के भी सक, मतलब इसका रख सकते हो या फिर इसी तरीके से कवर करके भी रख सकते हो, लेकिन धूप में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इसे धूप में रखोगे तो क्या होगा, जो आपका ऑयल है वो ख़राब नहीं होगा। तो ये तो पहला तरीका है इसका। अगर आप इसे पकाना नहीं चाहते तो धूप में ही आप इस ऑयल को तैयार कर सकते हो, तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, लेकिन धूप ज़रूर लगाएं, मैं बार बार आपसे बोल रही हूँ, ठीक है ना। तो अब मैं बता रही हूँ आपको ये दूसरा तरीका। आपने जो एलोवेरा को एक बर्तन में डाला था उसमें आपने डाला था कोकोनट ऑयल। इसे आपको रखना है गैस पे और आपको गैस को एकदम धीमा कर देना है, जितना हो सके उतना धीमा करके आप इसको पकाएं। और पकाते पकाते आप देखोगे जो आपका एलोवेरा है इसका जो कलर है काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाएगा और एकदम मुरझा सा जाएगा। तो देखिए जैसे जैसे आपका ऑयल पक के तैयार होगा ना, वैसे ही जो एलोवेरा है वो एकदम सिकुड़ जाएगा और इसकी जो क्वांटिटी है वो भी आपको कम लगने लगेगी। जब आपको ऐसा लगे कि एलोवेरा का जो कलर है काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है, थोड़ा सा ब्लैक कलर में हो गया है, तब आपको क्या करना है, उस जगह पे आपको गैस को कर देना है बंद, यानी कि जो आपका ऑयल है बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए अब आप देख सकते हो ना, पहले कितना ग्रीन था जो हमारा एलोवेरा था, अब काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा ब्लैक हो गया है। और आपको इसे इस तरीके से पलट पलट के ऑयल को तैयार करना है। तो देखिए इस तरीके से जैसे कि मैं कर रही हूँ, ऐसे पलट के इस ऑयल को आप तैयार करें, तभी आपका जो ऑयल है काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेगा। और धीमी ही आंच पे आपको इसे पकाना होगा, क्योंकि धीमी आंच पे आप इसे पकाओगे ना तो इसका जो एलोवेरा का इफेक्ट है सारा ऑयल के अंदर आ जाएगा। तो आप देख सकते हो ना इसका जो कलर है काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है। यहाँ पे मैंने गैस को कर दिया बंद और अब आप इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। तो देखिए आप चाहो तो इसे ठंडा होने के बाद ऐसे ही स्टोर करके रख सकते हो। अगर आप ऐसे नहीं रखना चाहते तो एलोवेरा को निकाल के भी इसे किसी भी खाली कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो। तो ठीक है, जब ये ठंडा हो जाए आपको क्या करना है, जब आप अपने हेयर वॉश करते हो उससे दो घंटे पहले लगा लीजिए, या फिर आप नाइट में लगा के सो सकते हो, इसे तीन घंटे के लिए लगा सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको ऑयल लगाने की आदत है, आप एक से दो दिन के लिए इस ऑयल को अपने बालों में लगा के रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। तो देखिए मेरे पास ये भी कमेंट्स आते हैं कि मैं मुझे तो कुछ भी आराम नहीं हुआ, मेरा तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इसे लगाने के बाद मेरा और ज़्यादा hair fall हो रहा है। तो देखिए ऐसा नहीं होता है, वो हमारी बॉडी के अंदर किसी चीज़ की कमी होती है, जैसे कि कैल्शियम की कमी होती है, तो उससे भी हमारा बहुत ज़्यादा hair fall होता है। तो आपको अपनी डाइट पे भी अच्छे से ध्यान देना होगा। अगर आप अपनी डाइट पे अच्छे से ध्यान दोगे तो आपकी आधी सी प्रॉब्लम तो अपने आप ही ख़त्म हो जाएगी। तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखा करें। तो ये जो मेरा वीडियो है कम से कम चार से पाँच दिन पुराना वीडियो है जो मैं अपलोड नहीं कर पाई थी, तो आज मैं इस वीडियो को आप लोगों तक पहुंचा रही हूँ, क्योंकि आज मेरी थोड़ी सी तबीयत भी ठीक नहीं है तो आज मैं वीडियो नहीं बना पाई थी। तो मैंने सोचा आप लोगों के ढेर सारे कमेंट्स भी मेरे पास आ रहे हैं कि मैम हेयर्स के लिए आपने कोई वीडियो नहीं निकाली, तो जल्दी से निकालिए, तो इसलिए मैं आपको इसे बता रही हूँ।
तो देखिए इस तरीके से आप मालिश करें। और हाँ, मालिश करने का भी एक सही तरीका होता है। आपको क्या करनी है, जो मसाज आप करते हो ना, एकदम हल्के हाथों से मसाज किया करें। इसके साथ में आपको मैं एक, एक दो टिप्स और देना चाहती हूँ। तो देखिए पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ, आप अपने जो आपकी फिंगर्स है ना, इनके नाखूनों को रगड़ा करें कम से कम दिन में दो से तीन बार, जितनी भी बार आपको टाइम मिले, दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए, पाँच मिनट के लिए, तो इन्हें ज़रूर रगड़ा करें। इनसे क्या होता है, हमारी hair growth होती है, हमारा hair fall कंट्रोल होता है, हमारे बालों का जो भी टूटना झड़ना होता है ये कम होता है और हमारे बालों की लंबाई भी बढ़ती है। तो इस चीज़ को आप मजाक में ना लिया करें, आप एक बार करके देखिए। अगर आपने कंटिन्यू एक महीने के लिए कर लिया ना, तो आप देखोगे आपके जो नई, मतलब आपके जो बाल है ना, उनकी ग्रोथ होने लगेगी और टूटना झड़ना भी हमेशा के लिए कम हो जाएगा। और साथ में अपनी डाइट पे ध्यान दें, अच्छा खाना खाएं, हरी सब्जियां अपनी डाइट में शामिल करें, दूध शामिल करें, दही शामिल करें और हरी सब्जियां हैं, बहुत ज़्यादा पानी पिएं, पानी आप खूब पिया करें, भरपूर मात्रा में पानी पिया करें। तो मसाज मेरी हो चुकी है। और आपको मसाज जो मतलब करते हो ना, तो ज़्यादा रगड़ के आपको नहीं करना है, एकदम हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है। अब मैंने बना लिया है यहाँ पे जूड़ा और दो घंटे के बाद मैं अपना हेयर वॉश कर लूँगी। तो इसी तरीके से आपको भी इस ऑयल को अपने बालों में लगाना है।
तो देखा फ्रेंड्स, मैंने आप सभी को कितना आसान तरीका बताया है कि आप कितने आसान तरीके से अपने बालों से, मतलब आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, आपको ऐसा लगता है कि आपके बालों का जो टूटना झड़ना बिल्कुल भी कम नहीं हो रहा, तो आपके बालों का टूटना झड़ना सब कुछ कम हो जाएगा। बस आपको क्या करना है, जो मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया है, आपको मेरी सारी टिप्स को फॉलो करना होगा। आप देखोगे आपके बालों का टूटना झड़ना भी कम हो जाएगा, आपके बालों की ग्रोथ भी होने लगेगी, ठीक है ना। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आपको क्या करना है, जाने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। ये ऐसी ही प्यारी सी वीडियो के साथ आप लोगों से बहुत ही जल्दी से मुलाकात होगी। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखना। Bye, take care.